Hello everyone, welcome back to the channel Dinesh sir. बारहवीं की कंबाइंड पासिंग रूल मैंने आपको दी थी। बहुत से बच्चे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर दसवीं के भी रूल बताओ कि बोर्ड एग्जाम जो होता है दसवीं के बच्चों को क्या क्या रिजल्ट में रूल अप्लाई होता है, किस तरह से आ, या बेस्ट ऑफ फाइव है कि नहीं है, कुछ सब्जेक्ट्स के पासिंग मार्क कैसे होते हैं, तो ये सब मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, स्पेशली दसवीं वाले बच्चों के लिए। अगर आपने आप बारहवीं में हैं और बारहवीं का पासिंग रूल देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां चले जाइए, वीडियो को यहीं छोड़ दीजिए। बारहवीं के बच्चे डिस्क्रिप्शन में पासिंग रूल है वो देखिए, दसवीं वाले बच्चे आ जाओ। देखो बच्चों, दसवीं के बच्चों के लिए कंबाइंड पासिंग रूल होता है बोर्ड के अंदर। पिछले पाँच छः साल पहले ये रूल आया था। ये रूल क्या था? ये रूल इसलिए लाया गया था कि दसवीं के मैक्सिमम बच्चे जो है पास हो जाएं। अगर कोई बच्चा किसी सब्जेक्ट में दो चार या पाँच छः मार्क्स से फेल हो रहा है तो उसको हम कैसे पास कर देवें। तो ये बहुत ज़बरदस्त है, देखते रहना, मज़ा आएगा और खुश हो जाएगा आपका दिल आज कि यार आपका कॉन्फिडेंस भी बूस्ट हो जाएगा कि मैं जिस एग्जाम से डर रहा था उस एग्जाम में पास होना कितना आसान है। आपको पास ही नहीं होना है, बहुत अच्छे मार्क्स लाने हैं। तो आओ चलो मैं आपको बताता हूँ एग्जैक्टली <clears throat> कि ये चीज़ है क्या। तो जो 2022 में एग्जाम देने वाले बच्चे हैं, सबसे पहले तो आपका सेल्फ सेंटर लगने वाला है। आप जिस स्कूल में हो उसी स्कूल में आप एग्जाम दोगे। उस स्कूल के अंदर आपके जो सुपरवाइजर है आपके ही टीचर होंगे, और अगर टीचर कम पड़ गए तो आजू बाजू के स्कूल से आपके स्कूल में टीचर्स बुलाए जाएंगे सुपरविजन के लिए। तो सबसे पहले ये सेल्फ सेंटर है। थर्टी मिनट्स आपको एक्स्ट्रा दिए जाएंगे, थर्टी मिनट्स पेपर लिखने के लिए। दस मिनट पहले एक्स्ट्रा रीडिंग के लिए पेपर दिया जाएगा। यानी आपका पेपर अगर साढ़े दस बजे से है तो दस बजे आपको आंसर पेपर मिलेगा बच्चों, यानी आंसर पेपर मतलब लिखने वाला पेपर। और दस बज के बीस मिनट पे, दस बज के बीस मिनट पे यानी दस मिनट पहले अगर आपकी एग्जाम साढ़े दस बजे चालू होनी है तो दस बज के बीस मिनट पे आपको क्वेश्चन पेपर मिलेगा और 10 मिनट तक आप पढ़ सकते हैं, टिक मार्क वगैरह कर सकते हैं कि आपको कौन कौन से क्वेश्चन करने हैं। समझो पांच में से तीन क्वेश्चन करने हैं तो कौन से करने हैं उसको आप टिक कर सकते हो, पेपर का एनालिसिस करके प्लानिंग कर सकते हो। और ये बारहवीं को भी मिलता है दस मिनट। तो ये बेसिक चीजें हैं बोर्ड एग्जाम के दिन आपको कैसे अप्लाई होगा। ओके, इस साल के बच्चों के लिए तीस मिनट एक्स्ट्रा है। अब सबसे पहले कंबाइंड पासिंग रूल है। ओके, यहाँ पर कंबाइंड पासिंग रूल के पहले बता दूं कि बेस्ट ऑफ फाइव कुछ होता है ना। What is best of five बच्चों? अगर आपके पास, अगर मैं बोलूं कि एक मराठी सब्जेक्ट है या हिंदी है, फिर एक इंग्लिश है, फिर आप देखेंगे कि आपके पास मैथ्स, ओके, साइंस और सोशल साइंस, और यहाँ पर एक हिंदी सब्जेक्ट भी होता है। चलो पहले हिंदी लिख देते हैं। तो इस तरह से आपके छह सब्जेक्ट हैं। और बेस्ट ऑफ फाइव क्या होता है कि इन छह सब्जेक्ट में से जिन सब्जेक्ट्स में आपको सबसे ज़्यादा मार्क्स है, समझो आपका हिंदी अच्छा है नाइन्टी मार्क्स, मराठी में समझो 92, लेकिन आपका इंग्लिश में मार्क्स हमेशा कम आता है, समझो आपको 80 मार्क्स आ गए, मैथ्स में आपने 98 स्कोर किया, वाह वाह वाह, साइंस में आपका 99, अरे वाह वाह वाह, हिस्ट्री ज्योग्राफी में 96 है।
अब आपके छह सब्जेक्ट है और आपने छह सब्जेक्ट में क्या जबरदस्त मार्क्स लाए, कॉन्ग्रेचुलेशन। लेकिन आपका रिजल्ट जैसे कि अभी ये one one two three four five six आपका 600 मार्क्स में से आया है ना, लेकिन आपका रिजल्ट में 600 टोटल नहीं रहेगा। आपके रिजल्ट में टोटल क्या लिखा रहेगा, 500। नहीं ऐसा कसा 500, तो ये 6 में से एक सब्जेक्ट का मार्क्स छोड़ दिया जाएगा, टोटल में नहीं लेंगे। कौन सा वो सब्जेक्ट है? तो आप देखो सबसे कम मार्क्स कौन सा है, टणाउ टणाउ, इंग्लिश का मार्क्स सबसे कम है। इंग्लिश में कितना मार्क्स है? ओनली 80 मार्क्स। बाकी सबके मार्क्स बहुत ज़्यादा है। अगर किसी का हिंदी में कम है या मराठी में कम है या मैथ्स में कम है या साइंस में कम है या सोशल साइंस में, जिस भी सब्जेक्ट में आपका मार्क्स सबसे कम होगा उसके मार्क्स को टोटल में नहीं लेंगे, इन सभी के मार्क्स टोटल में लेंगे। अभी देखो मैं कैसे करता हूँ, यहाँ 10 कम है, 8 10 8 18 और 2 20 और 1 कम है 21 और 4 कम, 25 मार्क कम है। 500 में से 25 कम हुए तो 475। अभी ये आपका परसेंटेज निकाला जाएगा, इंटू 100 किया जाएगा और ये चला गया। 5 से इसको करो, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, टू आया फाइव फाइव ज़ा, देखो फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, टू आया फाइव फाइव ज़ा नाइन्टी फाइव परसेंटेज मिल गया। है ना मजे की बात, बधाई हो। लेकिन अगर इस 80 को भी प्लस करके 600 में से मार्क्स आता तो आपका ये 95% कम होके 91, 92 या ऐसा कुछ तो कम आता। तो यार ये बड़ी मजेदार चीज है। तो ये बेस्ट ऑफ फाइव रूल जो है टेंथ वालों को लागू है, ट्वेल्थ वालों को लागू नहीं है। सबसे पहले तो ये बेस्ट ऑफ फाइव रूल। दूसरी बात आके समझो, <clears throat> अब कंबाइंड मार्क्स का भी रूल होता है लैंग्वेजेस में और मैथ साइंस में। अब लैंग्वेजेस में कैसे होता है उस पर ध्यान दो। अभी मैं लैंग्वेज की बात कर रहा हूँ बच्चों, <clears throat> एक मिनट, लैंग्वेज की बात करते हैं तो समझो आपके पास मराठी पहला लैंग्वेज है या आपका इंग्लिश हो सकता है या हिंदी हो सकता है। चलो तीनों लैंग्वेज में कोई भी पहले आगे पीछे समझो। <clears throat> अभी क्या होता है, समझो आपका मराठी अच्छा है, वाह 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 वाह, मराठी में आपने वाह पचास मार्क्स लाए, कितने में से, सौ में से। कोई वीक बच्चे उनके लिए बता रहा हूँ, जो स्कॉलर है उनके लिए नहीं है ये, जो वीक बच्चे हैं जो पास होने से डरते हैं, तो हंड्रेड में से थर्टी फाइव मार्क्स पासिंग होता है। और मराठी में बच्चा पचास ला दिया, वेरी गुड, लेकिन इंग्लिश में बहुत कच्चा है। हमारे बच्चे ने इंग्लिश में सिर्फ सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी सिक्स मार्क्स लाए। और नो, इंग्लिश में तो फेल हो गया वो। क्यों? क्योंकि सौ में से कितने मार्क्स आने चाहिए थे, थर्टी फाइव, पैंतीस मार्क्स, उसको इंग्लिश में सिर्फ छब्बीस मार्क्स आ गए, वो फेल हो गया। रुको रुको जरा सब्र करो, यहाँ देखो हिंदी में समझो उसने चालीस मार्क ला दिए। हिंदी में कितने मार्क्स ला दिए, चालीस मार्क्स। सर इतना गंदा हिंदी है क्या उसका? अरे छोड़ो, मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ। तो अब हुआ क्या, इंग्लिश में थर्टी फाइव के ऊपर आया पास, हिंदी में थर्टी फाइव के ऊपर आया पास, लेकिन इंग्लिश में सिर्फ ट्वेंटी सिक्स मार्क्स आ गए। तेरा क्या होगा रे सांबा। तो अब क्या करेंगे, इसको इंग्लिश में बोर्ड पास कर देगा।
बोले क्यों, कैसे? बोर्ड क्या बोलता है कि आपका ये 35, 35, 35 मिलके 105 मार्क्स होना चाहिए तीनों सब्जेक्ट का कंबाइंड पासिंग। अगर आपका किसी एक सब्जेक्ट में 35 से कम मार्क्स है, अगर इंग्लिश में कम है वो मराठी और हिंदी से उठा लो, अगर मराठी में कम है इंग्लिश और हिंदी से उठा लो, हिंदी में कम है तो मराठी इंग्लिश से उठा लो, यानी कि तीनों को प्लस करके 105 के ऊपर होना चाहिए। तो अब होगा क्या, तीनों को प्लस करो, प्लस करो बेटा जल्दी। ये देखो 0606527411। ओहो सर तुमको 105 चाहिए था, मेरा तो 116 हो गया। अरे नाचो, पास हो गए, पास। समझ में आ रहा है क्या? 105 से ज्यादा है ना, इंग्लिश में पास हो गया। सर 35 नहीं था तो भी पास। तुम्हारे रिजल्ट में कैसा लिख के आएगा पता है? ऐसा लिख के आएगा हैशटैग। इसका मतलब क्या है, जो ऐसा होगा ना उसके रिजल्ट में 26 के बाद हैशटैग आएगा। इसका मतलब इसको लैंग्वेज के बाकी के जो लैंग्वेज है उनके मार्क्स ऐड करके पास कर दिया। लेकिन एक खतरा है, दूसरा केस, अभी समझो अपना कोई एक भंटिया है, उस बच्चे ने यहां पर 26 नहीं लाके 23 मार्क्स लाए, तो क्या अब वो पास होगा? दूसरा केस, सर चलो प्लस करो ना सर, तुम बताया था हमको 0 3 3 0 ओके 3 4 2 6 5 11। अरे सर 105 से ज्यादा हो गया, पास करो उसको। मैं बोलेगा नहीं फेल, फेल हो गया वो। अरे अभी तो तुम बोले ना 105 से ज्यादा होना मांगता है, हुआ ना 105 से ज्यादा हो गया 113, फेल कैसा हुआ? अरे दादा 105 से ज्यादा होना चाहिए, लेकिन हर एक सब्जेक्ट में 25 मार्क के ऊपर होना चाहिए। 25 का क्राइटेरिया है। अभी मराठी है तो 25 के ऊपर चाहिए, इंग्लिश में 25 के ऊपर है क्या? नहीं। So combined passing rule apply नहीं होगा। तो कंबाइंड करके आपको 105 से ज्यादा भी आ रहा है तो भी आप इंग्लिश में फेल। क्यों? क्योंकि हर एक सब्जेक्ट में 25 से ज्यादा होना चाहिए, मोर देन 25। पिछले केस में क्या था, इसको 26 था तो कंबाइंड पासिंग रूल लग गया क्योंकि वो 25 से ज्यादा था। 25 या 25 से ज्यादा, अगर इसको 24 भी आ जाए ना, अगर इसको 24 मार्क्स भी आ जाए, कितना 24, तो भी ये फेल, क्योंकि ये 25 से कम है। किसी भी एक सब्जेक्ट में 25 या 25 से ज्यादा होना चाहिए तो ही ये कंबाइंड मार्क्स जो होते हैं लैंग्वेज के या कंबाइंड पासिंग रूल लगता है। तीनों में 25 से ज्यादा होना चाहिए और तीनों को प्लस करके 105 से ज्यादा होना चाहिए तो वो पास हो गया। एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, दूसरा सेट एग्जाम्पल, एकदम प्यार से देखो बच्चों, एकदम ध्यान से देखो, बहुत मजेदार चीजें आपको कोई नहीं बताएगा। ओके, जनरली किसी को ध्यान में नहीं रहता, टीचर लोग भी भूल जाते हैं, और ये मैं हर साल बताता हूँ, वापस बता रहा हूँ। समझो मराठी में इसको 30 मार्क्स है, ओ सर 5 मार्क्स से फेल हो गया, थांबा थांबा। इंग्लिश में समझो 32 है, ओ सर 3 मार्क्स से फेल हो गया, लेकिन उसका हिंदी अच्छा है, हिंदी में 46 लाया।
अभी प्लस करो 0 2 6 8 4 3 3 3 6 4 10। आहा, अरे सर 105 से ज्यादा आ गया, अरे पास हो गया रे नाचो बंटू पास हो गया, 30 32 46। लेकिन सब देखने का 25 से ज्यादा है ना, अरे हाँ 25 से ज्यादा है। अभी सेम केस समझो कि यहाँ पे इसको मराठी में ना, आ, मराठी में उसको आ गया 21, ओके, और यहाँ पे इंग्लिश में अच्छा लाया उसने, देखो दो सब्जेक्ट में फेल था, दोनों में पास हो गया। इंग्लिश में, एक मिनट हाँ वापस करते, क्या मैं बताना चाहता हूँ, वापस आ वापस आ, एक मिनट, यहाँ पर क्या था, ये 21 नहीं था, 30 मार्क था, बराबर। तो यहाँ पर जब रिजल्ट आएगा ना बेटा, जब रिजल्ट आएगा तो ऐसे लिख के आएगा हैशटैग दोनों में कि दो सब्जेक्ट के अंदर उसको 35 नहीं हो रहे थे, 35, तो हिंदी ने उसको बचा दिया, डूबती नैया को, हिंदी को मिला के उसका 105 से ज्यादा हुआ तो दोनों में पास, समझ में आ रहा है। लेकिन मैं अभी बता रहा था कि अगर किसी एक सब्जेक्ट में उसको 25 से कम आ गया, मतलब समझो 21 आ गया, तो अब जो टोटल है वो कितना आ गया बेटा, देखो यहाँ पर मैं बढ़ाता हूँ इसके मार्क्स, समझो अभी टोटल देखो कितना आ गया, एक minute, 1 2 3 6 9 and 2 3 5 4 9, ओ ओ इसको तो सिर्फ 99 है, तो ये फेल हो गया, ये मराठी में भी फेल, इंग्लिश में भी फेल। लेकिन अगर ये बच्चा मेहनत करता है और समझो कि मराठी में कम आया लेकिन इंग्लिश में ये मेहनत करके कैसे भी 35 मार्क 36 मार्क ला रहा है समझो, तो अभी प्लस करो 6 6 12 1 13 1 आया, 4 3 7 2 9 1 10, ओ ओ फिर भी फेल हो गया, 105 से कम। अगर वो और ज़्यादा मार्क्स ला दे कहीं से, 37 को अगर मैं 39 कर दूं, 37 को 39, 9 1 10 6 16 1 आया, 3 3 6 4, तो अब वो पास हो जाएगा। यानी कि अब इसका रिजल्ट में ऐसे आएगा कि भाई, लेकिन अभी भी वो पास नहीं होगा, एक मिनट, क्योंकि ये 21 है, ये ऐसे लिख के नहीं आएगा, एक मिनट हाँ, अगर ये 25 से ज़्यादा होता तो ही लगता, अब ये 105 से ज़्यादा भी होके ये पास नहीं होगा, इधर फेल लिख के आएगा। क्यों क्यों फेल? क्योंकि ये 25 से कम है, भले कंबाइंड पासिंग है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। चलो ये लैंग्वेज का हुआ, अभी मैं आपको मैथ्स का बताता हूँ। मैथ्स साइंस, क्या मैथ्स साइंस में भी ऐसा होता है? हाँ ना बाबा, मैथ्स साइंस में भी होता है। हमको तो लगा इंग्लिश हिंदी मराठी में ही होता रहेगा। अच्छा, किसी का गुजराती मीडियम है, किसी का कन्नड़ तमिल तेलुगु है, किसी का उर्दू मीडियम है, उनका भी होता है भाई, उनका भी होता है, सबका होता है, सिर्फ इंग्लिश हिंदी मराठी नहीं, आपका जो भी लैंग्वेज है, 3 सब्जेक्ट होता है, 300 मार्क उसमें। चलो अभी जाओ यहाँ देखो, combined marks for science maths. अभी आपको मालूम है कि साइंस और मैथ्स, अभी साइंस बोले तो साइंस 1 2 दोनों हो गया, हाँ बेटा, साइंस 1 और 2 मिला के 100 मार्क की एग्जाम होती है और मैथ्स भी 100 मार्क की एग्जाम होती है, दोनों एग्जाम 100 100 मार्क की होती है। समझ में आ रहा है, दोनों एग्जाम 100 100 मार्क की होती है। तो अभी साइंस 100 मार्क की एग्जाम है तो पासिंग कितना होता है, 35, मैथ्स में भी 35। लेकिन समझो आपका मैथ्स बहुत अच्छा है, वाह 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 वाह, मैथ्स में ना आपने 50 मार्क्स लाया, लेकिन साइंस आपको यार याद ही नहीं होता, तो आपने साइंस में थर्टी मार्क्स लाया, ओ देवा पैंतीस लाना था, तीस आया, तू फेल हो गया, तीस आया ना, लेकिन मैं बोलेगा नहीं तेरे को पास करेगा महाराष्ट्र बोर्ड। कैसे पास करेगा? इधर हैशटैग लिख देगा। अरे बोले क्यों? क्योंकि रूल होता है, देखो ये सौ और सौ दो सौ, दो सौ में से पैंतीस परसेंट मतलब सेवेंटी मार्क्स, आपको टोटल कैसे भी सेवेंटी मार्क्स लाना है। तो देखो फिफ्टी और थर्टी एटी मार्क्स, अरे पास हो गया ये, ये पास हो गया। कैसे? अरे भाई साइंस और मैथ्स मिला के सत्तर से ज्यादा आया क्या? हाँ ना, अस्सी आया ना, पास हो गया। लेकिन अभी समझो कोई बोलेगा सर उल्टा बता रहे, मैं तो साइंस में ज्यादा लाता हूँ प्रैक्टिकल लेके, मेरा मैथ्स में ही मार्क्स नहीं आता। चल तू साइंस में लाया फोर्टी एट और तेरा मैथ्स में आ गया ट्वेंटी एट, अब क्या करेगा? सर मैं मैथ्स में फेल हो गया। मैथ्स बोले तो अलजेब्रा ज्योमेट्री मिला के, मैं क्या करूं? अबे रुक, तेरे को बोर्ड पास कर देगा। क्या बोलते हैं सर, अभी भी उम्मीद है? हाँ ये देख आठ आठ सोलह और एक चार पाँच दो सात, और सेवेंटी से ज्यादा आ गया, पास। तू भाई पास, तेरे रिजल्ट में ऐसा आएगा हैशटैग। समझ गया? खाली याद रख ये पच्चीस से कम नहीं होना चाहिए, पच्चीस से कम नहीं होना चाहिए, पच्चीस चाहिए कम से कम, ट्वेंटी फाइव। मतलब बोले तो सर समझ तू मैथ्स में ना आ, कितना ला रहा देखते हैं। हाँ अगर तुझे समझ साइंस में बहुत ज़्यादा आ गया, तुझे साइंस में समझ सिक्सटी मार्क्स आ गए और मैथ्स में ट्वेंटी थ्री आ गया, तो अभी मैथ्स में ट्वेंटी थ्री आया ना, तो पच्चीस से कम है ना, तो गया, तू प्लस करेगा तो एटी थ्री हो रहा है, सर सेवेंटी से ज़्यादा हो रहा है, चल फेल जा फेल। अरे सर क्यों फेल किया, ज़्यादा हो रहा है ना भाई, पच्चीस से ज़्यादा चाहिए था, समझा क्या? So this is what combined passing rule for science and math. History geography के लिए कोई रूल नहीं होता। हिस्ट्री ज्योग्राफी यानी सोशल साइंस एसएसटी जिसको बोलते हैं, सौ मार्क का पेपर होता है, सौ में से थर्टी फाइव लाने का, एक ही दिन का पेपर होता है, सौ में से थर्टी फाइव के ऊपर लाने का। तो ये उन बच्चों के लिए था जो बच्चे हमेशा डरते हैं कि हम कैसे पास होंगे। तो साइंस मैथ्स का मिला के दोनों का सत्तर के ऊपर होना चाहिए। जो भी आपके लैंग्वेज है, हिंदी मराठी इंग्लिश है या उर्दू गुजराती या कुछ भी लैंग्वेज है आपका, तो जो भी तीन लैंग्वेज होंगे तीन सौ में से एक सौ पाँच मार्क्स होने चाहिए। इंडिविजुअल जो सब्जेक्ट होते हैं एक सब्जेक्ट में पच्चीस के ऊपर होना चाहिए, और ये किसी भी तीनों में से किसी में भी फेल हो रहे तो उसमें पास हो जाएंगे। यहाँ इक्कीस में फेल क्यों लिखा है? क्योंकि वो पच्चीस से कम है। बेस्ट ऑफ फाइव रूल होता है। बेस्ट ऑफ फाइव रूल यानी कि आपके जो भी छह सब्जेक्ट है, जिस सब्जेक्ट में, अब वो सिर्फ इंग्लिश हो सकता है क्या नहीं, मराठी में कम है तो मराठी को निकाल देंगे, हिंदी में कम है तो हिंदी को निकाल देंगे, या साइंस मैथ्स और एसएस में से जिसमें भी सबसे कम मार्क्स है उसको निकाल के फिर परसेंटेज निकाला जाता है। तो बच्चों ये था आपके लिए combined passing rule. Hope so आपको पसंद आया होगा। ओके, बारहवीं के लिए भी मैंने दिया हुआ है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करना। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो। मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार वीडियोज़ में।